अज़ सब ठला है डर गए हम निम्बु का ही देखके दुसरा ही कलर दिखा डर गए गड़ मॉने एविवान कैसे हैं आई होप आप सब अच्छे अर्शु स्वस्थ होंगे तो अभी शड़े आठ बच गया है ब्रेकफास्ट ही नहीं ले हूँ तो अभी जा रही हूँ ब्रेकफास्ट लेने के लिए नहा ले और और मैं अकेले हूँ पुरा सुनसान है कोई टीचर्स नहीं आपर सब लोग लोकल के थे तो दो तीन घंटा इसे रास्ता होगा तो सब चले गए मैं अकेले दूर की हूँ तो सोची की नहीं जाओंगी पैस भी नहीं यहां तो खालियत कैसे जाओंगी तो अकेले हैं सोच रही हूँ आज की कुछ वीडियो बना लेती हूँ आप लोग से शेयर करूंगे अपना फीलिंग्स कैसे लग रहा किले में इतना अच्छा तो नहीं लग रहा है लेकिन क्या करें रहना पड़ता है तो अभी मैं नहाद वाक अभी जा रहा हूं ब्रेकफस्ट लेने के लिए यहां बोटल पकड़ी हूं कितना जम गया आयरन बह और क्या बना है क्या मिलेगा जा रही हूं फस्ट फ्लोर में रखती हूं कि अज बड़ा सब बिंदी लगाई हूं ऐसे था तो आज सोची के लागा लिप्ती हूं बड़ास लग रहे हैं यह मिल गया है सब्जी तीन रोटी खा रहा है और आलू का सब्जी महिना में तीन हजर कटेगा इतना इससे खाना खाली अब दर घूमने आ गई हूं अब गोंगरा बोलते हैं सब्फला है यहां कुछ कुछ सब्जी रोप दिये हैं बिंडी गोंगरा कद्दू सब कि दिन भर रोम में रहना पड़ेगा इसल थोड़ा घूम लेती हूं तो का पेड़ फलाय चुटा भी तयार भी नहीं हुआ है बच्चों का खेलने वाला यहां इधर मैदान बनेगा तो यहां का कटाई हो रहा है यहां ग्राब सब्फला इधर पुरधान का खेत है ग्रीन ग्रीन पूरा चारो तरफ है इधर डर भी लगता है थोड़ा स्नेक साब का डर रहता है का करेंगे थोड़ा वीडियो बना लिते हैं सोच रहे हैं पूरा हरा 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 पूरा बहुत बड़ा जगा है स्कुल के बगल बगल पूरा खेत है उधर एला हुआ है पूरा चारो तरफ बॉंटर दिख रहा हुआ अब नई जाएंगे नजदिक तो दूर ही से जूंड सब है अब ताने कब क्या मिल जाएं पूरा लाइन लाइन शावगान का पेड़ अब देख सकते हैं पूरा नीमबू का पौधा लगाया गया है सब तरफ दिखाते हैं ग्रास बहुत सारा था ट्रैक्टर से इसको निकाल दिये हैं देखिए कितना नीमबू फला है साप पेड में इतना नीमबू फला है देखिए नीमबू ही नीमबू साप पेड में इतना पाउधा है लेकिन इसका फल देखिए इतना वो गसा 30-40 होगा साप पेड में फला है कोई भी पेड ऐसा नहीं पाउधा नहीं है कि ना फला हो साब पहली बार देख रहा है इतना आज निकली हूँ तो बना लेती हूँ वीडियो जिसको नीमबू पसंद है प्लीज कोमेंट कीजेगा कि कभी आप लोग ऐसे नीमबू देखे हैं इतना बहुं सा रपेड लगा हुआ प्लीज और एक लाइक कर दीजे यह की वीडियो बनाने बहुं टाइम लगता है समय लगता है तो प्लीज लाइक कर दीजे दोनों सेड में एक ही लाइन में दो दो लगा दिये हैं और सप्थला है अब डर गए हम नीमबू का ही देखके दूसरा ही कलर दिखा डर गए इतना धूप लग रहा है वाफ इतना अब जा रही हुं उपर कितना दूप में रहेंगे इधर गाय सब पाले हैं अंदर में गाय देखने वाले लोग हैं दो तिन होंगे और रूम में आ गई हूँ और देखिए यह चार्ट पेपर खरे दी हूँ यहां खरे दना पड़ता है चार्ट पेपर और अब इसमें रेजल्ट बनाना पड़ेगा सब बचों का नेम और एक्जाम का नेम और कौन से सब्जिब ने कितना मार्क्स लाया है वो इसमें चार्ट में बनेगा फिर उसके बाद यहां पर एक रेजिस्टर है इसमें भी बनेगा अब सूरू करेंगे इसमें भी पूरा लिखना है क्लास वाइज अपना अपना क्लास टीचर इसमें लिखेंगे तो हम अब भी लिखेंगे बनाएंगे तो फिर मिलते हैं बाई बाई ठेक केर बना लेती हूं अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर और कुमेंट कीजेगा प्लीज बाई बाई